हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं राम सर अनअकैडमी पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, एक बहुत बड़ी आप देख रहे होंगे न्यूज है जो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। क्या है इसका हकीकत, और थंबनेल में आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि यहां पर CTET और बीएड डिग्री धारकों के लिए एक notification आया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दूंगा पूरी जानकारी, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। दरअसल आप जानते हैं कि छह अप्रैल दो हज़ार तेईस को CTET के लिए एक न्यूज आई है। ये न्यूज क्या है दोस्तों, तो आप जानते हैं यहां पर जो कोर्ट है, कोर्ट ने एक आदेश दिया है। कोर्ट ने एक आदेश दिया है। कौन से कोर्ट ने? तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक आदेश दिया है। और आदेश कहां से? तो यह जो आदेश है ये सुप्रीम कोर्ट पर के आधार पर दिया गया है। आज सुबह से ही ये न्यूज वायरल हो रही है। क्या है? दरअसल आप जानते हैं कि अभी हाल ही में वर्ष दो हज़ार बाईस में CTET का एग्जाम हुआ है, सभी के रिजल्ट आ गए हैं। लेकिन ऐसे एस्पायरेंट, ऐसे विद्यार्थी जो बीएड डिग्री धारक थे, उनके रिजल्ट को रोक दिया गया है। क्या है पूरी जानकारी, क्या है पूरा न्यूज, यहां पर आप देखेंगे। ये देखिए, यहां पर एक नोटिस आया है, अखबार में लिखा हुआ है कि CTET में बीएड वालों के परिणाम जारी करने पर रोक लगा दी है। क्या है पूरा मामला, एक बार पढ़ते हैं फिर मैं आपको समझाता हूं। इसमें लिखा हुआ है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सीबीएसई को CTET की परीक्षा जो प्राथमिक स्तर में दो हज़ार बाईस में शामिल हुए थे, ऐसे सभी डिग्री डिग्री धारक जो बीएड किए हुए थे उनके परिणाम पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने कहा कि बीएड डिग्री धारकों के परिणाम सुप्रीम कोर्ट में दाखिल विशेष अनुमति याचिका पर आदेश करने के बाद जारी किया जाएगा। यदि परिणाम जारी किया जाता है तो वह विशेष अनुमति याचिका के आदेश के अधीन होगा। हाईकोर्ट अब इस मामले में चार सप्ताह बाद सुनवाई करेगा। यह आदेश न्यायमूर्ति आशुतोष श्रीवास्तव और प्रतीक मिश्र के याचिका पर दिया गया। याचिका में सीटी में CTET में बीएड डिग्री धारक के परिणाम जारी करने पर लोक रोक लगाने की मांग की गई है। याचिका में कहा गया कि राजस्थान हाईकोर्ट ने National Teachers Council for Education के अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह की अधिसूचना को रद्द किया गया है। एन सी टी ने अट्ठाईस जून की अधिसूचना CTET में बीएड डिग्री धारक जो प्राइमरी में थे उस पर रोक लगा दी गई थी और इसे राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दी गई थी। तो दोस्तों, ये था पूरा का पूरा आदेश। इसको मैं आसान और सरल भाषा में आपको समझाता हूं। दरअसल आप जानते हैं राजस्थान जो रेट का पेपर होता है प्राइमरी स्तर का, उस पर दो हज़ार अठारह की बात है, अट्ठाईस जून को, उसमें बीएड डिग्री धारकों को पीआरटी में शामिल कर लिया जाता है। बाद में राजस्थान में ही इसको क्या है कि चुनौती दी जाती है। ये कहां चली जाती है? ये जाता है पूरा का पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट चला जाता है। अभी वर्ष दो हज़ार बाईस में जो CTET का एग्जाम चला था, एक लंबे समय तक, उसका परिणाम आ गया है। पहले आंसर किया ही फिर रिजल्ट आया, लेकिन अभी सरकार ने, सरकार क्या हाई कोर्ट ने, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस पे रोक लगा दी है। इलाहाबाद में हाई कोर्ट ने कहा कि यह पूरा का पूरा जो मामला है ये सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है और उसको संज्ञान में लेते हुए कहा इस पर हम क्या है कि चार सप्ताह का आपसे समय मांगते हैं, अगर इनकी परिणाम जारी किया जाएगा तो वो चार सप्ताह बाद जारी किया जाएगा। यह आप लोगों के लिए थोड़ा सा निराशाजनक है, लेकिन ध्यान रखें आपको धैर्य बनाकर रखता है। जैसे भी इससे जुड़ी हुई आपको किसी भी तरह की सूचना नोटिफिकेशन आता है मैं आपको अपडेट करने के लिए जरूर आ जाऊंगा। हाँ, एक चीज और मैं आपको बताना चाहता हूं, अप्रैल माह में इसी ऐसे ही सूचना अधिसूचना की कायस लगाया जा रहा था कि अप्रैल में बहुत बड़ी बड़ी न्यूज आने वाली है। तो ये तो हो गई सेंटर की बात। करते अगर हम लोग उत्तर प्रदेश में आए तो उत्तर प्रदेश में भी अभी आप जानते हैं कि कल परसों एक बैठक हुई, उसमें कहा गया कि अब जो भी शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई भी भर्ती होगी वो क्या होगा, एक नया आयोग जो है उसको कराएगा भर्ती को। और अभी ये अप्रैल माह अभी रुका नहीं है, अभी अप्रैल माह चल रहा है। अप्रैल माह में टीचिंग एग्जाम से जुड़ी हुई ऐसे ही बहुत सारी न्यूज आपके सामने आने वाली है। तो आपने देखा कि किस तरह से यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर कोर्ट ने अपने आदेश दिए हैं और कहा है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कि अभी कुछ दिन के लिए हम क्या है दोस्तों रोक लगा देते हैं। ध्यान रखना, आपके किसी भी तैयारी में Unacademy Acharya की पूरी टीम लगी हुई है, वो चाहे तो ऐसे छोटी से छोटी सूचना हो, कोर्ट के आदेश हो या किसी भी तरह के, हर समय आपके बच्चों के टीचिंग टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे सभी एस्पायरेंट्स के हित में लगे हुए हैं सभी एजुकेटर। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए आप जो है धैर्य बना के रखें, निराश मत होइए। एक खुशखबरी और आने वाली है बैकडोर से, तो इस चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को सभी दोस्तों तक शेयर कर देंगे ताकि सभी को इस पेपर कटिंग या इस वीडियो को जानकारी मिल सके और आप सभी अपडेट हो सके। सभी का शुक्रिया, thank you so much, thank you.